अज़र अगर आपको बहसीर के समस्या के साथ गुदा अस्थान कमर पीठ होता हो बहसीर के साथ कवज की समस्या हो और अज ऐह आप इस टोख़ा की से सेवन करते हैं तो आपके बहसीर की समस्या हमेशा के लिए ठीक होने लगेगी हैलो दोस्तों कैसे आप उम्मीद करते हैं आप अच्छे होंगे मैं डॉक्टर चलिए शुरू करते हैं दोस्तों अब लोग देखते हैं इपàyल्स को डीट Correct और यौनी और बादी अब लोग देखते हैं कि पाइल्स या बवासीर किन-किन कान्यों से होती है जैसे खान पान में गरवरी अधिक पेल मसाला का सेवन करना कम से कम पानी पीना पयाप नीन नहीं लेना सही से नहीं सोपाना और स्ट्रेस का ज्यादा लेना फाइवर डाइट नहीं लेना जैसे गाजर मूली खीरा टमातर बवसीर की समस्या हेरिदेट्री और जिनेटिक भी होती है जो एक पीडी से दोसेट पीडी में जाती है सिरेंट्री लाइफ जो लोग हमेशा बैठे रहते हैं पेट की विमारी के वाया से बारवार डाइरिया होना शराब मादक पदातों का अधिक सेवन करना दूस्तों अ ऐधिक पीरा यह नहीं होती है जोनी बवसीर में ऑद्लिया करने के बाद यह से अंदर चले जाते हैं अगर यह अवस्ता घंभीर हो जाता तो यह मश्तों koleांगोनी जाते की जो बादी बादी ब fiance बlvania इसमें बार-बार खुजली और जलन होती है, सुवाती अवस्ता में ये तकलीफ दे नहीं होते हैं, लेकिन लगातार खान-पान में गरवरी और कब रहने के वज़ा से बहुती जाती है, इसमें खून जम जाती है और सुजन आ जाती है, इसमें बहुती जारा परिशानी होती और रोगी च्ठ पताने लगता है मलत इयाद करते समय उसके बाद भी रोगी को ड़च बनी रहती जिससे बोवसीर की समझया बहुती जादा बढ़र जाती है बवसीर के मरीज को अपनी परिशानी की वज़से सही से चल नहीं पाता है और इसे बैठने में बहुती ज़्यारा तकलिफ होती है बवसीर का एलाज कराने पर यह सारी परिशानी हमेशा के लिए ठीक हो जाई दोस्तों अब हम लोग समझते हैं कि किसी को बवसीर या पाइल्स हो जाए तो उसे क्या सब लक्षन आएंगे उसे क्या सब दिक्कत होईगी जैसे एनस में दर्द खुजली और जलन और एनस के पा समस्या से परिशान है तो आप साब्धान हो जाए आपको बवसीर फीसर फिस्टूला हो सकता है आप सिगरी कब्स की समस्या को दूर करें अगर किसी को बवसीर की समस्या हो जाए तो उसे यह सब करना चाहिए जैसे शीट बात करना चाहिए लेना चाहिए इसमें एक तब मे में पानी पीना चाहिए इना चाहिए फल और फ़ूट्स का सेवन कарना चाहिए चाहिए नीन लेना छाहिए जूस ऐ जूसी चीजों का सेवन कारें ये सब गदलावा करने के बाद रूक्राई की समस्या धूर नहींängt तो एक चम्ट्राइए सब्गोल की भूसी एक गिलास पानी मिलाकर डेली रात में पीना चाहिए या लेना चाहिए अगर आपको बावसीड की समस्या है तो आप इन चीजों से परहज करें जैसे स्पाइसी और जंक फूद से परहज करें चाय कॉफी कम से कम पिए मादक और श समस्या के साथ गुदा अस्थान कमर पीट में दद होता हो बावसीड के साथ कबज की समस्या हो और बावसीड के लोगी को ऐसा महसूस होता है उसके गुदा दवार में धार-दार कांटें अटके परहें तो ऐसी कंदिशन में आप इस होमियोपैटिक दवा का सेवन अगर आप इस दवा का इस तरीके से सेवन करते हैं तो आपके बावसीर की समस्या हमेशा के लिए ठीक होने लगेगी और किसी को बावसीर होने की वज़ा से किसी को ऐसा महसूस होता है कि उसके गुदा दवार में कांच के टुकरे भरे परे हैं मलत याकनने के कई घंटों बार तक उसे गुदा दवान में दर्द के साथ जलन महसूस होती है मल पतला आता है तब युसे बहुत ज़ादा ही कर्ष्ट होती है अगर बवसीर के मस्य बहार निकल आते हो और साथ में दर्द होता हो गुदा तथा मस्यों में आपके जैसा जलन और दर्द होता हो रोगी ये बवसीर की समस्या आपकी सारी समस्या हमेशा के लिए कुछ दिनों में ठीक हो जाएगी अगर किसी को खुणी बवसीर हो जिसमें आसानी से खुण आ जाता हो जब रोगी सौच करने जाता है उसके गुदा द्वार पर दध होता है चाहे पटली मल्क आती हो तब भी दध ह होता है मलतियाग करने के एक या दू घंटे के बाद रोगी को मलदवार पर बहुत टेज दध रुक्रुक के होता हो बवसीर के मत से बहार निकल आते हो और इसमें चुबन जैसा दध होता हो तो ऐसी कंदिशन में नाइट्रिक एसिद तीज पावर की दो दिन में दो बा ल होता है पुरा पेट साफ नहीं होता है मलतियाग करने के लिए जब तक यह दोबारा नहीं जाए तब तक इसको थोड़ा आराम नहीं मिलता है इसके रोकिका एनस या गुदा में बहुती जारा खुजली होती है जब यह थंदे पानी में बैशता है तो इसके खुजली में ठीक हो जाएगे अगर किसी को खुनी बवसीर हो और खुनी बवसीर के रोगी को मस्तों से काला खुन बैटा हो और इसमें हलका हलका दर महसूस होता हो खुन अधिक मार्चा में बैटा हो और टपकन महसूस होती हो तो ऐसी कंडिशन में हेमामेलिस क्यू पावर की 20 स्वून आ खुजली होती हो इसके रोगी को कभी खुणी बादी बवासी के जैसे लक्षन आते हो इसके मरीज को कभी कभ्ज कभी दर्ष की समसिया जैसा बना रहता हो और साथ में बहुत ही ज़धा गैस बंती हो तो तो इस condition में आप कोलिन सुनिया 30 पावर की दो बुन दिन में तीन बार लिजिए अगर आप इस तरीके से इस दावा का 7 करते हैं तो आपकी ये सारी समस्या हमेशा के लिए कुछ दिनों में ठीक हो जाएगी अगर आपको बवसीर की समस्या हो और गुडा में बहुती ज्यादा खुजली हुटी हो एनस या गुडा में कटैने जैसा दज होता हो गुडा फटकर उसमें से पीप या खुन निकलता हो और बवसीर की समस्या के साथ फीसर और फिस्टूला की समस्या हो तो ऐसी condition में आप प कुरre के साथ कवॉर्ण की समस्या इसके रोगे को को कव्व के समस्यां के साथ बहुत जाला गैस बनती है। इसके मरीज को बहुत जाला सबस्दपत takो वासीर की समस्या हमेशा के लिए ठीक हो अगर कि 아침 य payment दो मुंतबे से किसीकी समस्दपता हो विष्टर की समस्दस्था मे भी दर वश्दा या Schluss स्देशा हो आप इस तरीके से एगर आप को बहासीर की समसिया सालों से हो और सत्रेशा हो कब्स की समस्य अधी खोटी हो, मल छोटी-छोटी गांटों में खून से लिपता हुआ हो, मल द्वार में जलन और कुट-कुटाहात महसूस होना और बिल्कुल भी मल ट्याग ना होना, बार बार मल ट्याग करने के इच्छा होना और खून मिले दस्ट होना, तो ऐसी कंडिशन में आप सलफर 30 पावर की दो दिन में दो बार लिजिए, इस तरीके से अगर आप इस दवा का सेवन करते हैं, तो आपके बासीर की समस्या हमेशा के लिए ठीक हो जाएगी, दोस्तो इन दवाओं में से जिस दवा से आपके लक्षन मैच करते हैं, आप सिर्फ वही दवा ल आप वहां से भी ले सकते हैं, ओके दोस्तो फिर मिलते हैं एक नई वीडियो में, एक नई टोपिक के साथ, टप टप के लिए आप अपना खयाल रखें, अगर आपका कोई सवाल है तो आप कमेंट कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, और फेस्बुक निस